Good morning dear students. Today we are going to learn exercise 3 page 94. Exercise 3 page 94 complete the multiplication sentences. यानी कि आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ मल्टीप्लिकेशन टेबल्स में ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने से क्या नंबर आता है उसका और वन से मल्टीप्लाई करने से क्या होता है करके। Okay and we will learn only the question number one and two three no need to do okay first question complete the multiplication sentences second one fill in the missing numbers यानी कि nine zero are nine zero are कभी भी कोई भी डिजिट ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका आंसर ज़ीरो ही होगा। When we will multiply the digit with the zero the answer will be zero the answer will be zero and when you will multiply the number with 1 the digit will be same we will get the same digit we will get the answer. 8 ones are 8 1 से मल्टीप्लाई करने से सेम नंबर आएगा और ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने से ज़ीरो ही आएगा। For example see six into zero six zero are zero and this one ten ones are मैंने बोला ना वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही का वही नंबर आएगा। Seven zero are zero nine one are nine. Okay one more time I am repeating कभी भी आप कोई भी डिजिट को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो ही आंसर आएगा एंड वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम आंसर सेम डिजिट ही आंसर होगा। अभी सेकंड क्वेश्चन देखिए fill in the missing numbers fill in the missing numbers में यहाँ पे आंसर्स दिया हुआ है और क्वेश्चंस दिया हुआ है। किस नंबर से मल्टीप्लाई कर, किया हुआ है वो अपन को मल्टीपल पता नहीं है। तो आंसर ज़ीरो आया है और ज़ीरो आएगा तो क्या आपको पता ही है, ज़ीरो ही होगा ना उसका मल्टीपल और सेम डिजिट आएगा क्वेश्चन और आंसर में सेम डिजिट है तो किससे मल्टीप्लाई होता है? वन या ज़ीरो? वन, गुड। पहले ऊपर मैंने आपको सिखाया ना अभी, और ज़ीरो हो तो ज़ीरो, सेम डिजिट हो तो वन, ज़ीरो हो तो नाइन, और यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे आंसर क्या है? ज़ीरो तो zero, same digit seven seven तो one. Okay, question number one and question number two you want to do in the notebook. आपको आपके नोटबुक में ये करना है दोनों, first question and second question. Okay, and read the multiplication tables daily. आपको टू से टेन टेबल तक मुंह पे याद होना चाहिए बच्चों, आपको रोज वो टेबल्स लर्न करना है। Okay, thank you.